नमस्कार नुभरा टाइम्स ऑनलाइन पर आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ विनित्र पाठी ये कहना गलत होगा कि भारत और मालदीब के संबंदों पर तनाव तब हुआ जब प्रधान मंती नरेंद्रमोधी लक्षदीप पहुंचे इसके बाद मालदीब के ती माली थी और तभी से भारत और मालदीब के संबंदों का ग्राफ नीचे की तरफ गिरने लगा इसके पीछे कई वचे हैं मगर आज हम इस इस्पेशल रिपोर्ट पर कुछ सवालों के जवाब टोलने की कोशिश करेंगे मालदीब को भारत से रिष्टे विगालने का काफी नुकसान उठाना पड़ेगा और किसी हद तक यह सही भी है लेकिन मालदीब भारत और चीन दोनों के लिए ही रणलीतिक रूप से बेहरत एहम हैं यही वज़ा है कि दोनों ही देश मालदीब पर अपनी पकड़ मजबूत बनाए रखना चाहते हैं दरसल हिंद महासागर में मालदीब की लोकेशन उसे एहमियत प्रदान करती है क्योंकि मालदीब हिंद महासागर में इस्थित एक टोल गेट की तरह काम करता है इस द्यूप संखला के दक्षडी और उत्री हिस्से में संचार के दो महत्यपूर समुद्री मार्ग इस्थित हैं यह पश्चमी एसिया के अधन की खाड़ी और दक्षडपूर एसिया में मल्लिका जल डमरू के बीच समुद्री विपार के लिए प्रमुक है इसके साथ ही खाड़ी देशों से जो भी तेल आता है वो यहीं से होकर गुजरता है ऐसे में चीन अपनी नौसेना को तेजी से बढ़ते हुए मालदीप में अपनी पहुच बढ़ाने का प्रयास कर रहा है भारत के लिए मालदीप क्यों बहयात है पहला कारण तो यह है कि लक्षदीप से यह मात्र 700 किलोमीटर की दूरी पर है और भारत की मुख भूभाग से मात्र 1200 किलोमीटर की दूरी पर इस्थित है भारत की neighborhood first policy और सागर सुरक्ष सहायता के तहट मालदीप जरूरी हो जाता है मालदीप में लंबे समय तक भारत की प्रभाव में रहा है, भारत की मालदीप में मौझूदगी से हिन महासागर के एक प्रमुक हिस्से पर नजा रखने की शम्ता मिल जाती है हिन महासागर में चीन अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए कई देशों में अपनी मौजूदगी भी बढ़ा रहा है दूसरी तरफ उसको रोकने के लिए भारत चाहता है कि वह इन देशों में अपनी मौजूदगी को वहाँ पर मजबूती से दर्ज करा है चीन वैश्विक व्यापार और इंफ्राइस्ट्रक्चर के जरिए इन देशों में तेजी से अपने पैर जमा रहा है भारत और चीन दोनों चाहते हैं कि उनकी नौसेनिक रणनीती के दाएरे में यह इलाका रहे भारत पिशली कुस सालों से मालदीप से दूर होता गया इसकी वजहती रही कि पूर्व की अब्दुल्ला यामीन की सरकार जिसका चीन से ज़्यादा लगाव रहा और उन्हें भारत के साथ में बेरुखी दिखाई मालदीप में चीन के दिल्चस्प हाल के वर्सों में दिल्चस्पी हाल के सालों में बढ़ी है और इस पे भारत का असाहस होना लाजमी है वैस्विक संबंधों में या आमराय बन रही है जहां जहां चीन होगा वहां वहां भारत मजबूत नहीं रह सकता मालदीब से लक्षदीब की दूरी 1200 किलो मीटर है ऐसे में भारत ये नहीं चाहेगा कि चीन पडोसी देशों के जरिये उसके और करीब पहुँच जाए एक रिपोर्ट के अमसार इस छोटे से देश पर चीन का 2 बिलियन डॉलर का कर्ज है ये कर्ज जो है ये मालदीब की GDP का एक तिहाई से भी जाता है पूर राश्पती नसीर ने यामीन सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा था कि चीन ने मालदीब के करीब 16 छोटे दियूप को लीच पर रे रखा है और वहाँ पर वो निर्मालकार भी कर रहा है नसीत ने यामीन सरकार पर भेष्टाचार का आरोप लगाया था ये कयास लगाया जा रहे थे कि चीनी निर्मालकार के कारण मालदीब के चीनी कर्ज के जाल में फसने की आशंका है हाला कि चीनी विदिश मंत्राले ने नशीत के आरोपो को सिरे से खारिच कर दिया था हिन महासागर के अंदर लाइन आफ कम्मिनिकेशन को सुरक्षित रखने के लिए मालदीब की लोकेशन से आफ काफी कुछ कर सकते हैं उधारर के लिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप सरविलांस भी रखना चाहते हैं तो मालदीब की जो लोकेशन है उसके आप कह सकते हैं कि ये एक प्रकार का पर्मानेंट एयरक्राफ करियर है योरोप में जब महायुद्ध हो रहा था तो मालटा दूइप है जो की मेडिटरियन सीन यानिकी भूमद सागर के अंदर है उसकी खासियत इसका साइज नहीं इसकी भासा नहीं लेकिन इसका जियोग्राफिक लोकेशन था जो कि स्टाटेजिक या सामरिक बन जाता है इसी यह कि 500 साल के बाद में चीन ने हिंद महासागर में पहली बार 2007 और 2008 के दर्मियान प्रवेश किया था भारत की मदद के बावजूत मालटीप में चीनी प्रभाव बढ़ाने का सबसे बड़ा कारण है उसकी आंतरिक राजनी थी दरसल मालटीप की जो अर्थवेवस्ता का भी सामना कर रहा है मालटीप बेरोजगारी और महंगाई समस्यों सो भी चूच रहा है तो ऐसे में चीनी निवेश की तरफ उसकी निरभरता जादा बढ़ती जा रही है चीन हर गरीब देश को पैसा देता चाहे वो अफ्रीका हो यह साउथ इस्टन एडिया में चीन ने पाकिस्तान, कर्गिस्तान, अफगानिस्तान, श्री लंका, नेपाल और आसपास के कई छोटे देशों को मदद करने के बहाने बड़े बड़े करज दिये या फिर उनको किसी نہ किसी प्रोजेक्ट बनाकर उन उस देश में निवेश किया जिसका आउट्पुट उस देश के लिए कुछ नहीं आने वाला इसके बाद ये देश चीन के कर्ज तले फस जाते हैं और आगे चल के ऐसे नेगुशियेशन करते हैं जिसके कारण उसको अपना बहुत बड़ा हिस्सा चीन को सौपना पड़ जाता है उधारन के लिए आपके बताता हूं श्री लंका ने हमन टो मालदीब भी एक ऐसा देश है जो करीब दो बिलियन डॉलर के चीनी कर्च में डूप चुका है विशलेशको का मानना है कि घरेलू समस्याओं से मद्दाताओं का ध्यान भटकाने के लिए मालदीब के राजनीतिक दल इंडिया आउट नामक कैंपिन चलाकर राष्टवात क में मालदीब की आंतरिक राजनीती भारत के साथ उसके अंतराष्टी संबंधों को प्रभावित कर रही है लेकिन इसके बावजूत मालदीब में भारत की भूमका को सिरे सिखारिज नहीं किया जा सकता फिलाल इसे स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरें देखने के लिए बने रही है नोभरत टाइम्स के साथ